नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले पोस्ट ऑफिस भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे पोस्टमैन और जीडीएस के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपका जारी हो चुका है। दोस्तों आपकी लास्ट डेट यहाँ पे 22 सितंबर रहने वाली है, उसके पहले पहले आपको आवेदन करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे दसवीं पास बारहवीं पास कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। काफी अच्छा सैलरी पैकेज आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे पच्चीस हजार से लेकर के तीस हजार महीना आपको सैलरी मिलने वाली है। तो दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आपके यहाँ पे बेसिक डिटेल्स क्या क्या मांगी गई, जैसे कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, और सबसे बड़ी बात है दोस्तों आपके यहाँ पे डायरेक्ट भर्ती रहने वाली, कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा। पूरा डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में अगर आपको जानना है तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों अगर आपको पोस्ट ऑफिस की ऑफिशियल वैकेंसी के लिए आवेदन करना है तो आपको बता दूं कि इसी वेबसाइट दोस्तों www.appost.in रहने वाली है। एलिजिबल कैंडिडेट इस वैकेंसी पे विजिट करिएगा और वहां पे जाके आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी और रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे पोस्ट मास्टर, शॉर्टिंग असिस्टेंट, डाक सेवक के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों टोटल बारह हजार आठ सौ पदों पर आपकी वैकेंसी निकली, जिसमें दोस्तों दो स्टेट में आपके लिंक आवेदन यहाँ पे एक्टिवेट हो चुके हैं और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात में भी आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट इस वैकेंसी के लिए मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम चालीस वर्ष की यहाँ पे रखी गई है। एज रिलैक्सेशन भी आपका लागू होने वाला है। तो दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके यहाँ पे सरकारी विभाग में काम करने के लिए, अगर आपको यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब की सख्त जरूरत है तो ये वैकेंसी आप पोस्ट ऑफिस वाली जरूर फिल करिएगा। दोस्तों आपकी इस वैकेंसी के लिए application fees UR category, EWS category और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये रहने वाली है। वहीं यहाँ पे एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाली है। ऑनलाइन मोड आपको यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करना पड़ेगा, फीस के लिए आपको सबमिट करनी पड़ेगी ऑनलाइन। और आपको आवेदन कैसे करना है तो दोस्तों इसके लिए बता दो कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके दो टुकड़ों में यहाँ पे बेसिक रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ेगा, उसके बाद में आपको डिटेल में पूरा फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको वैलिड ईमेल आईडी और यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपको वैलिड ईमेल आईडी पे ही आपका रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आने वाला है। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने मेंशन कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे आपको आवेदन करके बताने वाला हूँ मैं। तो दोस्तों अगर आप ग्रामीण डाक सेवा की वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, तो दोस्तों आपके आवेदन के लिंक एक्टिवेट हो चुके हैं। लेकिन आपके यहाँ पे दोस्तों 18 तारीख के आसपास यहाँ पे राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात में भी आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। तो दोस्तों आवेदन के लिए आपको यहाँ पे पूरा ऐसे फॉर्म भरना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने दिख जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। दोस्तों मैं एप्लीकेंट का नाम फिल करना पड़ेगा जो कि दसवीं के सर्टिफिकेट पे मेंशन होगा। Father's name, mother's name, Aadhaar card, email ID, date of birth, पूरा दोस्तों यहाँ पे डिटेल फिल करने के बाद में यहाँ पे दोस्तों बता रखा है अगर आप यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं तो आपको सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। ये बात आप अच्छे से ध्यान के ध्यान से दोस्तों पढ़ लीजिएगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करिएगा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी।
दोस्तों इसके बाद में यहाँ पे दोस्तों बाकी की डिटेल, जैसे कि आपने टेंथ क्लास कब पास करी थी, इसके अलावा आपको बाइसिकल राइड करना आता है नहीं आता, अगर आप यहाँ पे एम्प्लॉयड कैंडिडेट है तो इसके लिए भी आपको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा पूरा। दोस्तों यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करने के बाद में आपको फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। दोस्तों सबमिट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद में आपके पास एक नई विंडो ओपन होगी, उसमें आपको पूरी सारी की सारी डिटेल फिल करनी पड़ेगी, जैसे कि आपके फोटोग्राफ, सिग्नेचर, जो जो डॉक्यूमेंट यहाँ पे मांगे गए वो आपको सारी डिटेल दोस्तों आपको फिल करनी पड़ेगी। और दोस्तों इस वैकेंसी के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन ओनली दसवीं पास रखी गई है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पे बारहवीं पास आपकी यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो दोस्तों इस वैकेंसी के लिए आप आवेदन जरूर कीजिएगा, काफी अच्छे पदों पर वैकेंसी निकली है, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में। धन्यवाद दोस्तों।